देश में मौजूदा स्वास्ते मुसीबत के बीच जनता के बीच अपनी पकड़ मजबूत बनाया रखने के लिए बीज़पी ने सोशल मीडिया का सहरा लिया है वर्चुल रैली के जरिये बीज़पी नेता जनसमवात कर रहे हैं जनता तक पहुँच बनाने के लिए जगे जगे LED और स्मार्ट टीवी भी लगाए गए जिस पर समाजवादी पाती अध्यक्ष अखिलेश यादव ने तंश कसा है क्या कहना है अखिलेश यादव का इस रपोर्ट में देखिए मौजूदा स्वासे हालात में नेताओं के प्रचार का तरीका बदल गया है अब चुनावी सभाएं और रैलिया सोशल मीडा पर शिफ्ट हो गई है सोशल मीडा के जरिये ही पातियां जुनता के बीच अपनी पैंठ बनाने में जुटी हुई है इस दौरान बीजेपी ने भी वर्चुल रैली की नई परंपरा शुरू की है गुरी मंत्री आमत्शह ने विहार से वर्चुल रैली की शुरुवात की थी और उसके बाद ओडीशा और पश्चम मंगाल की जंता को भी वर्चुल रैली के जरिये संबोधित किया था जादा लोगों तक पहुँच बनाने के लिए बीजेपी ने जगे जगे एलीडी और स्मार्ट टीवी लगवाए हैं जिसे लेकर अब सियासत शुरू हो गई है समाजबादी पार्टी अध्यक्ष अखिलेश यादव ने सपा के लापटॉप वित्रण कारिक्रम की याद दिलाते हुए बीजेपी पर तंश कसा है अखिलेश यादव ने ट्वीट किया सपा ने भविशे की पीडियों को सशक्त करने के लिए उन तक लापटॉप पहुँचाए जबकि बीजेपी ने मौजूदा स्वास्ते मुसीवत पर जीत हासल करने की जगे चुनाव जीतने के लिए जंगल तक में LED लगवाए ऐसा पहली बार नहीं है जब बीजेपी की वर्चुल रैलियों को लेकर अखिलेश यादव सवाल खड़े कर रहे हो इससे पहले भी पश्चम बंगाल में बीजेपी की वर्चुल रैली को अखिलेश ने खर्चुल रैली बताया था जाहिर है BJP जनता के बीच अपनी 26 उधारने में कोई कमी नहीं छोड़ना चाहती लिहाजा पार्टी मौजोदा स्वास्ते मुसीबत के बीच भी वर्चुल रैलियों के सहारे जनसम वात कर रही है लेकिन अब वर्चुल रैलियों को लेकर विरोधियों के तल्ख तेवरों का सामना BJP कैसे करती है ये देखना दल्चस्प होगा डीबिलाइफ की रिपोर्ट